चलो आज ना हम करेंगे सिर्फ एक ही टॉपिक, कोई question नहीं कर रहे। That is हम ये सीखेंगे पहले कि भाई साहब Abnormal Loss क्या होता है हमारा, ठीक है ना, Abnormal Loss, और एक होता है हमारा नॉर्मल लॉस। इन दोनों में ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही सीखना है आपको। आप सेमेस्टर 4 में जाएंगे तो उसके अंदर बहुत बड़ा मेजर रोल रहता है। सिर्फ इन दोनों टॉपिक के ऊपर आपके 15 नंबर के question आ जाते हैं, थ्योरी नहीं प्रैक्टिकल question जो प्रोसेस अकाउंट के अंदर होते हैं। तो Abnormal और नॉर्मल देखो, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ ऐसे काम होते हैं, एग्जांपल अगर मैं लूं, कुछ ऐसे काम होते हैं जो कि अरे जो कि रूटीन नेचर के होते हैं, जैसे डेली हर बार होना ही होना है, उसको रोका नहीं जा सकता। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक एग्जांपल लूं, मान लेते हैं एक दूध वाला है, मिल्कमैन, ठीक है। अब वैसे तो मदर डेयरी में आता है, मदर डेयरी में भी होता होगा ये। दूध वाला है वो घर से 10 किलो या किलो बोलते हैं नॉर्मली, 10 लीटर बोल लो, 10 लीटर दूध लेके निकला और वो पानी वानी नहीं मिलाएगा, ये मान के चलो आप, ठीक है। और वो बेचने को निकला और उसके मान लेते हैं कि हर किसी को दूध बेचेगा वो, तो उसके कितने कस्टमर हैं, 10 कस्टमर हैं, 10 कस्टमर को बेचना है, तो हर एक कस्टमर को इसने सोचा कि मैं एक एक किलो बेच दूंगा। लेकिन पहले कस्टमर को जब उसने दिया तो पूरा 1 केजी दिया, दूसरे को दिया तो 1 केजी दिया। अब 1 केजी का मतलब 1 केजी नहीं है, क्योंकि जब घर पे कोई आता है ना सामान देने के लिए तो हम अपनी मनमानी चलाते हैं। दुकान पे जैसे जाओगे तो दुकान वालों के हिसाब से चलोगे, घर पे अपने कई बार आप फेरी वाले वगैरह से लोगे सामान देखना लेने की, तो फिर उसको उस तरीके से ट्रीट नहीं करोगे जैसे कि आप शोरूम वाले से बात करोगे। ठीक है भाई, देना है तो दे दे, नहीं तो जा भाई अपना बांध और निकल यहाँ से। ऐसे दूध वाला आएगा, भैया 1 किलो कसम थोड़ी खा रखे, 1 रुपये थोड़ा तो एक्स्ट्रा दे दो, तो वो एक्स्ट्रा जरूर मांगेंगे। अब तो खैर मदर डेयरी पैकेट और ये सारी चीज़ें आ गई जो कि बहुत ज़्यादा हानिकारक भी है, लेकिन अब मजबूरी है। वैसे गांव वगैरह में अभी भी यही चलता है, पैकेट वैकेट का कोई ट्रेंड नहीं है वहाँ पे। तो अब 1 किलो नाप दिया उसने, फिर वो उम्मीद करते हैं कि थोड़ा और, तो अगर मान लेते हैं कि 10-10 ग्राम या 20-20 ग्राम भी सबको दिया, ठीक है, बीस बीस ग्राम भी सबको दिया, तो दसवें तक आते आते दो सौ ग्राम तो उसके ऐसे फ्री में बट गए, जिसकी कोई गिनती नहीं है। और लास्ट वाले को सिर्फ और सिर्फ कितना ग्राम मिल पाएगा, आठ सौ ग्राम ही मिल पाएगा। आप समझो इस बात को। और ये ऐसा नहीं है कि एक दिन होगा, ये रूटीन का है। यानी अगर इससे दस किलो पूरे दूध बेचने हैं तो दस के बदले से साढ़े दस किलो लेके निकलना चाहिए। और यहाँ से छोड़ो, ये तो है ही है, साथ के साथ कैसे भी लेके आएगा, थोड़ा खुद भी गिरा देगा कहीं ना कहीं, निकालने में थोड़ा सा इधर हो गया उधर हो गया। तो ऐसे सिचुएशन में ये जो लॉस है ये नॉर्मल लॉस है। अब मान लो वो दस रुपए किलो दूध लाता है और अगर दस किलो कस्टमर को बेचता है वो, तो एक्चुअल में कस्टमर को दस केजी नहीं बेच पा रहा वो, दस से कम ही बेच पा रहा है। तो अगर दस रुपए किलो दूध है तो मैं मान लेता हूं कि कंपनी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, एक रुपए भी नहीं कमाएगी। तो अगर वो दस रुपए किलो ही बेच दे दूध को तो नुकसान है इसको। क्यों नुकसान है? क्योंकि ये दस किलो दूध लेके दस किलो बेच ही नहीं पाएगा, बेच कम ही पा रहा है। तो इसका मतलब इसे दस किलो की जगह पे मान लेते हैं ग्यारह किलो लेके चलना पड़ेगा, और ग्यारह किलो के टाइम पे इसे हर किसी से एक रुपए के बदले एक रुपए से ज्यादा वसूलना, क्योंकि नंबर ऑफ पर्सन तो मेरे पास दस ही है जिससे वसूलूंगा मैं, तो मुझे एक रुपए मान लेते हैं ग्यारह रुपए हर किसी से अगर मैं वसूलता हूं तो मेरा हिसाब किताब। तो ये जो दस दस ग्राम जो ये मांग रहे थे ना फालतू, तो दूध का कीमत दस रुपए से जो ग्यारह हुआ ना, इसके जिम्मेदार यही है। यानी अगर प्राइस आपको नॉर्मल लॉस हो रहा है, ये लॉस कौन सा है, नॉर्मल है, जो कि रूटीन नेचर का है। ऐसे लॉस के केस में जो नुकसान हुआ वो दुकानदार तो नहीं बियर कर रहा, उसने तो झट से क्या करा, रेट बढ़ा दिया, और वो रेट किसके ऊपर शिफ्ट हो गया, कस्टमर पे शिफ्ट हो गया। यानी नॉर्मल लॉस जब भी होता है ना, तो इसमें पूरी की पूरी भागीदारी किसकी होती है, ग्राहक की होती है। बिजनेसमैन का कोई लॉस नहीं होता इसमें कभी भी। तो नॉर्मल लॉस वो लॉस है जो कि रूटीन नेचर का है, जैसे कि वेट लॉस हो गया, सिंपल सा question में गिवन होता है, और जनरली आपको नॉर्मल लॉस ऑलवेज गिवन होगा कि ये नॉर्मल लॉस है। तो नॉर्मल लॉस में कभी भी नुकसान होता ही नहीं है, तो इसलिए हम इसको क्या करते हैं, फुल लिख देते हैं, पूरा का पूरा ही जो है वो कस्टमर पे बियर किया जाएगा। इसलिए हम प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में एज अ लॉस, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस के अगर डेबिट साइड में लिखेंगे तो नुकसान है, और मैं कह रहा हूं नॉर्मल लॉस में नुकसान नहीं होता। तो और ये वाला जो ट्रेडिंग अकाउंट है, इधर लॉस थोड़ी, इधर तो लोडिंग निकाल के दिखा देते हैं पूरा का पूरा जो भी है हमारा, ठीक है। तो इसलिए नॉर्मल लॉस हमारा कभी भी ना ब्रांच एडजस्टमेंट का पी एंड एल वाले पोर्शन में नहीं आएगा। समझ रहे हो बात को?
यहां तक समझ में आया? लेकिन Abnormal लॉस के सिनेरियो अलग है। मान लेते हैं मैं दस किलो दूध लेके निकला और रास्ते में मान लेते हैं कि मैं साइकिल पे लेके निकला था और एक बाइक वाले से टक्कर लग गई और मेरा नौ किलो दूध गिर गया। अब फाइनली मैंने बोला चल यार आज सबको मना कर देते हैं, एक कस्टमर को देके चले जाते हैं, और इस कस्टमर को बोलूं भैया आप, आपसे मैं सौ रुपये लूंगा क्योंकि मैं घर से दस किलो दूध लेके निकला था और दस किलो की मुझे तो सौ रुपये पड़ता है कीमत, और नौ किलो गिर गए तो अब आप ही को दे रहा हूँ एक अकेला कस्टमर, तो आपसे ही मैं सौ रुपये वसूल लूंगा। तो क्या ये कस्टमर देने के लिए तैयार होगा? नहीं होगा। ये अभी भी दस या ग्यारह जो रेट है वही देगा। तो यानी जो नुकसान हुआ ये वाला, और ये रेगुलर नहीं होगा, डेली मेरी और बाइक की टक्कर नहीं होने वाली, ठीक है ना, ये डेली नहीं होगी। तो ऐसा लॉस जो कि इररेगुलर नेचर का है तो इसको मुझे ही बियर करना है। तो इसलिए हम इसका लोडिंग यहां पे लिख देते हैं और उसका लॉस जो है बचा हुआ वो पी एंड एल के डेबिट में आ जाता है। तो सर Abnormal लॉस कैसे पहचाना जाए? कुछ एक वर्ड है जैसे कि आपका गुड्स प्लीफर्ड लिखा हो, लॉस बाय फायर लिखा हो, लॉस बाय थेफ्ट लिखा हो, लॉस इन ट्रांजिट लिखा हो। ट्रांजिट भी होता है लेकिन इसके अंदर कई बार होता भी है और कई बार नहीं होता, और शॉर्टेज लिखा हो। तो ये सभी के सभी हमारे Abnormal लॉस हैं। गुड्स इन ट्रांजिट, अगर आपको इंश्योरेंस क्लेम मिल रहा है, क्योंकि हमेशा आप इंश्योरेंस उसी का करवाते हो जो अनिश्चित है। नॉर्मल तो भाई निश्चित है, ये होना पक्का है, लेकिन अनिश्चित का मतलब क्या है कि शायद कभी-कभी हो जाए। तो जो चीजें आपका फिक्स नहीं है, अनसर्टेन है, उसके लिए हमने इंश्योरेंस कराया होगा। और इंश्योरेंस मैंने बोला कि मेरा लॉस इन ट्रांजिट है, और सपोज मैं खुद बोल देता हूं ये वेट है, ठीक है, वेट का मेरा लॉस इन ट्रांजिट हुआ और इसके बदले मुझे दो सौ रुपए का इंश्योरेंस क्लेम मिला है। तो अगर मैं ये दो सौ रुपए की क्लेम की बात आपसे नहीं करता तब तक ये तो नॉर्मल लग रहा है, और जैसे ही मैंने बोला इस पे क्लेम मिला है तो भैया अब ये नॉर्मल नहीं रहा होगा, ये कौन सा हो गया होगा, Abnormal को। समझ रहे हो बात आप? तो ये कुछ एक वर्ड है जो कि आपको question में देखने को मिल रहा होगा, और इसे कौन सा लॉस मानेंगे आप, ऑलवेज Abnormal. इस पे स्टार बना दिया कि वो question पे डिपेंड करेगा। नॉर्मल लॉस के अंदर हमेशा नॉर्मल लॉस गिवन होगा। सर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो क्या क्या होगा, इस वाले का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट दो जगह चली जाती है, है ना सर। दो जगह कहाँ जाता है, एक लोडिंग का पार्ट चला जाता है, लोडिंग चला जाता है जिसे मैं बोल सकता हूं ट्रेडिंग अकाउंट बोल देता हूं समझाने के लिए, ठीक है। लोडिंग अकाउंट कहाँ चले गया ये, ट्रेडिंग अकाउंट, यानी ऊपर जहां लोडिंग निकालते हैं। इसकी एक और एंट्री जाएगी बैलेंस, बैलेंस जो बचेगा, बैलेंस कहाँ चले जाएगा हमारा, प्रॉफिट एंड लॉस में। अब बैलेंस कैसे निकालेंगे वो आपको अच्छे से पता है। जैसे कि दस रुपए का सामान है, मैं बारह में बेच रहा हूं, तो दो रुपए लोडिंग तो आ गया ट्रेडिंग में, और दस रुपए जो था वो पूरा नुकसान ही हो गया एक तरीके से, वो पहुंच गया हमारा पी एंड एल। समझ रहे हो बात आप? लेकिन सर दूसरी तरफ नॉर्मल लॉस तो भैया हमारा नुकसान ही नहीं है। जैसे मैंने बताया नॉर्मल लॉस तो कभी नुकसान बिजनेसमैन का होता ही नहीं, क्योंकि वो कस्टमर से अल्टीमेटली रिकवर कर लेता है। तो इसलिए नॉर्मल लॉस का सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही एंट्री करना है, लोडिंग, लोडिंग भी नहीं सॉरी, जो फुल होगा वो फुल अमाउंट, फुल अमाउंट या टोटल अमाउंट कह लो, कहां दिखा देंगे सर आप? ट्रेडिंग में आप दिखा देंगे ट्रेडिंग अकाउंट, ठीक है ना। ये ट्रीटमेंट रहेगा हमारा नॉर्मल लॉस का और Abnormal लॉस का। लास्ट क्लास के अंदर हमने एक एंट्री ट्रांजिट वाला भी देखा था, गुड्स इन ट्रांजिट। अगर हम सामान भेज रहे हैं तो हमें फर्क ही नहीं पड़ता कि ट्रांजिट का मतलब क्या है, लेकिन अगर हमारे पास सामान आ रहा है तो वो ट्रांजिट क्लोजिंग स्टॉक के अंदर भी आएगा और गुड्स सेंट के अंदर भी दिखेगा वो अलग से। शायद आपने अगर question बीस पच्चीस तक दे रखे थे तो अगर देखा होगा तो आया होगा कहीं ना कहीं, सिक्सटीन में आया था, ठीक है। और ये वाले तो आपको मैक्सिमम question में मिल जाएगा नॉर्मल लॉस और Abnormal लॉस। गुड इवनिंग, यहां तक क्लियर हुआ नॉर्मल लॉस Abnormal लॉस। तो ये था हमारा एक छोटा सा कि ब्रांच अकाउंट में नॉर्मल और Abnormal का क्या ट्रीटमेंट होगा। बाकी हर जगह अपने अपने अलग अलग ट्रीटमेंट होते हैं। जैसे आपने सिक्सटीन में बोला कि ऐसा कुछ है तो मैं सिक्सटीन question एक बार कर देता हूं, ठीक है। देखिए एक तो हम बना लेते हैं सिंपली ब्रांच स्टॉक अकाउंट। ज़्यादा बड़ा बनता नहीं है ये, हालांकि। क्या इसमें डेटर बन रहा है? जो जो जरूरत होगा सिर्फ वही बनाएंगे।
देखिए सेमेस्टर वन वाले बच्चों का ना, जैसे अभी कुछ बच्चों को मैसेज आप में से भी किसी के पास आया होगा मैसेज, ठीक है, du sol के साइड से तो मैसेज किया है, अभी शायद ना आया हो या आप में से किसी जो sol के बच्चे हैं, ठीक है। तो उसके अंदर क्या है, बहुत बच्चों को मैसेज कर रहे हैं तो बात भी हो रही है, तो बहुत बच्चों को ये नहीं पता कि उनके एग्जाम है। वो तो बोल रहे हैं हमारे एग्जाम तो अभी होंगे, टाइम लगे, अभी तो एडमिशन ही लिया है, ठीक है। तो ऐसे एक बच्चे नहीं है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं कि भाई जिनको यही नहीं पता कि उनकी डेट शीट भी आ गई और कल से मोक स्टार्ट है ना, परसों से, और मोक नहीं देंगे ना तो आपका आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि भैया बता दो उनको कि भाई मोक नहीं दोगे ना तो फेल हो जाओगे। नहीं तो मोक है अभी, मोक का मतलब आप दे दें चाहे ना दे, फर्क नहीं पड़ेगा। नहीं अभी वो मोक का ही दिया होगा शायद मेरे हिसाब से, अभी मैंने देखा नहीं एग्जैक्ट। जो पेपर होगा ना उसकी डेट शीट तो अलग से ही पूरी आ जाएगी कि भाई इस दिन इस दिन इतने बजे इतने बजे पेपर होगा, और पूरा पेपर ना एमसीक्यू बेस्ड होगा। बहुत बच्चे क्या करते हैं गूगल की मदद ले लेते हैं, तो सिर्फ मैं बताता हूँ एक अकाउंट्स ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें गूगल फेल हो जाता है, ठीक है। आपके प्रैक्टिकल question पूरा नहीं लिख सकते और उसका आंसर वो दे नहीं सकता, ठीक है ना। और पूरा आंसर कई बार लिख के भी देखना क्या आंसर देगा वो आपको भी नहीं समझ आएगा कि क्या दे दिया। आप एक question करो और पूरा लिख दो उसको, तब भी नहीं बता पाएगा। तो आपको आना बहुत जरूरी है और पास होना इसमें मैंडेटरी है। अगर पास नहीं हुए तो फिर वो जो आप फाइनल पेपर में भले ही आप नब्बे नंबर का पेपर होगा, नब्बे में से नब्बे लिया हो, लेकिन इंटरनल में फेल हो तो फेल ही कर देंगे। ये मेरे समझ में नहीं आया क्या कॉन्सेप्ट चलता है इनका, कौन से ये लॉगरिथम लगा रहे हैं। एक तो ऑनलाइन मॉक होगा, कोई कैमरा वैमरा की कोई ज़रूरत नहीं है, पहले बता दूं, बोलने वाले बोलेंगे कैमरा चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, बस आपको आना चाहिए, लाइक ओपन बुक है आपके सामने किताब। हाँ, लेकिन टाइमिंग के साथ साथ आपको डिपॉजिट करना है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, सोचते हैं टाइमिंग चले गया और फिर सोच रहे हैं डिपॉजिट कर दिया, मैंने बता दिया, तो वो एब्सेंट शो हो जाता है उसमें। तो इस बात का आपको ध्यान रखना। हाँ, थ्योरी सब्जेक्ट डेफिनेटली आपको गूगल का हेल्प, जहाँ से भी हेल्प मिले मिल जाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में नहीं मिलेगा, इसका तो आपको आना जरूरी है। सभी का पेपर एक ही जैसा होगा, किसी का भी पेपर अलग नहीं होगा। कहीं ऐसा सोचो सेट ए आ गया सेट बी आ गया। हाँ नहीं, ऑनर्स और प्रोग्राम की टाइमिंग अलग होगी। जैसे लास्ट ईयर का अगर मैं बताऊं ना, तो ऑनर्स वालों का टाइमिंग था नौ बजे और प्रोग्राम वालों का टाइमिंग था ढाई या तीन बजे जो भी पेपर का टाइम रहता है, ये टाइमिंग रखा था। तो मेरे हिसाब से आप लोगों का भी टाइमिंग कुछ ऐसा ही रखेंगे, दोनों का पेपर अलग अलग होगा। लेकिन हाँ, ऑनर्स वालों में से काफ़ी सारे मल्टीपल क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं, काफ़ी सारे मल्टीपल क्वेश्चन रिपीट होते हैं। और ये जो है मॉक टेस्ट वाला सिस्टम, मान के चलो सिर्फ एनईपी वालों के लिए है, जो सीबीएसई वाले पुराने थे ना उनका नहीं है। वैसे ये सिस्टम मुझे नहीं लगता ज़्यादा दिन तक, एसओएल रेगुलर के अंदर तो इंटरनल हो जाता है, इसमें होता नहीं, उनका इंटरनल हो जाता है और ख़त्म हो जाता है फिर। लेकिन आप लोगों का फंसा दिया इसमें फालतू फंड में कि मॉक टेस्ट लेंगे, ये लेंगे, वो लेंगे, और आपको ही पता है कैसे दिया जा रहा है मॉक टेस्ट। और जितने भी टेस्ट आप दोगे ना तो ध्यान रखना, सबूत जरूर रखना, नहीं तो du वाले झट से झूठ बोल देते हैं कि आपने पेपर नहीं दिया। हाँ, नहीं तो ये बोल देते हैं बहुत जल्दी आपने पेपर वेपर नहीं दिया आप, इसलिए। चलो सर, कहता है Kolkata invoice goods branch Mumbai और फिफ्टी परसेंट, ठीक है। असाइनमेंट ट्वेंटी सेवन से है और ये सिर्फ और सिर्फ है एसओएल वाले बच्चों के लिए, रेगुलर के लिए और एनसी वेब के लिए नहीं है। उनका अलग असाइनमेंट चल रहा है उनका, और हो भी गया होगा। कहता है भैया कॉस्ट प्लस पचास परसेंट पे सारी काम काज चलने वाला है, और कॉस्ट प्लस पचास परसेंट बोले तो आईपी के ऊपर अगर मैं बोलूँ तो वन बाई थ्री हो जाता है, ठीक है। आपने इतने क्वेश्चंस किए होंगे, अगर वो टेबल आपको ध्यान हो तो उसी में से आ रहा है, उसके बाहर है ही नहीं तो, और एग्जाम में भी उसके बाहर नहीं देता एग्जाम। तो fifty percent from the following particular branch stock branch adjustment, तो इन दो शब्दों से पता चल गया कि ये है। बाकी इसको आप सेम question को ना एक बार उससे भी करके देखना, कौन से वाले डेटर सिस्टम वाले से ब्रांच अकाउंट बनाते हैं, आंसर क्या रहेगा, सेम आएगा आपका। कहता है stock at the commencement of the branch invoice price पे है, तो स्टॉक दिखा दे रहा है यहाँ पे, तो टू बैलेंस बीडी कितने का है, सेवन फिफ्टी। इसके बाद आगे देखा जाए तो closing stock by closing stock कितने का है, छह लाख। ये सब आईपी पे है, ठीक है। फिर देखें तो गुड्स सेंट कहता है including goods one lakh rupees not yet receive. इसका मतलब भैया ट्रांजिट। अब ट्रांजिट का मतलब ऐसा नहीं है कि किसी और ब्रांच ने भेजा तभी ट्रांजिट होगा, मान ले हेड ऑफिस ने भेजा तो वो, तो हम इसको ना दो सेगमेंट में अलग-अलग दिखा दे सकते हैं, या आपकी मर्जी आप गुड्स सेंट पूरा ऐसे दिखा दो, दैट इज कितना है गुड्स सेंट एक लाख है और टोटल छह लाख है, उसमें इंक्लूडेड है। कहता है कि इंक्लूड गुड्स इनवॉइस एक लाख रुपए बट नॉट रिसीव, तो यहाँ पे आप चाहें तो यहाँ पे छह लाख लिख दें, अदरवाइज इसका दिखाने का थोड़ा सा स्टाइल अलग हो सकता है। सॉरी पचास लाख है, एक लाख की बात नहीं कर रहा मैं, पचास लाख है, ठीक है, पचास लाख, तो पचास लाख रुपए ऐसे लिख सकते हैं। अदरवाइज एक आपके पास ऑप्शन और भी अवेलेबल है, क्या सर, उनचास लाख लिख लें और एक लाख रुपए अलग से दिखा दे गुड्स इन ट्रांजिट के नाम से, ठीक है, वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड है, कोई भी गलत नहीं होगा। समझ में आया क्या वेरिएंस है? हाँ, लेकिन क्लोजिंग स्टॉक में थोड़ा सावधान रखना पड़ेगा आपको। कहता है, अ, इनवॉइस कह दिया इसने ब्रांच का, और return goods head office by customer, कहता है return of goods to head office by customer of branch. एक ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये देखिए ये पॉइंट। नॉर्मली होता क्या है, जैसे मान लेते हैं कि मैं रानीबाग, रानीबाग में बीटीडब्ल्यू वही एग्जांपल ले लेते हैं, और एनएसपी में भी बीटीडब्ल्यू। एनएसपी क्या है हमारा, ब्रांच है, और रानीबाग क्या है, सबसे पुराना हेड ऑफिस है। तो एक कस्टमर ने सामान यहाँ से लिया था, लेकिन अगर वो इसको वापस करता तो हम अपना स्टॉक बढ़ा लेते, ब्रांच वाले क्या करते अपना स्टॉक को बढ़ा लेते, लेकिन कस्टमर ने क्या करा, इसको ना देके वो डायरेक्टली किसको दे दिया, हेड ऑफिस को। तो अब होता क्या, कस्टमर इसको वापस करता तो हम अपने स्टॉक को इस साइड से बढ़ा लेते हैं, और उसके बाद फिर हम ये कर, ये डिफेक्टेड है तो हम वापस करते तो इस साइड दिखा देते, ऐसा ही होना था ना। होता क्या, मान लेते हैं कोई डिफेक्टेड प्रोडक्ट कस्टमर ने वापस किया तो मेरा स्टॉक बढ़ गया तो टू में दिखा दिया, और वही फिर हम अल्टीमेटली क्या करेंगे, अपने पास थोड़ी रखेंगे, किसको वापस करेंगे, एच ओ के, वो इधर दिखा देंगे। समझ रहे हो बात सर? ये भी सेलिंग प्राइस पे है और ये भी सेलिंग प्राइस, दोनों सेलिंग प्राइस पे है, तो दोनों साइड सेलिंग प्राइस पे होने की वजह से इंपैक्ट नील हो गया यहाँ पे। समझ में आ रही है? अब अगर हमें कस्टमर ने डायरेक्ट वापस कर दिया, कस्टमर ने क्या बोला, भाई मैं तेरे को नहीं दे रहा, तेरे को ही दे रहा हूं, तो अब ब्रांच के पास तो ये दोनों एंट्री करने का मौका ही नहीं मिला ना, लेकिन ब्रांच इस एंट्री को रिकॉर्ड करेगा, वो बोलेगा कि भाई मेरे पास सेल्स रिटर्न आया है, इधर लिखेगा, और सेल्स रिटर्न कितने का आया है, दो लाख पचास हजार, और बाय साइड में भी दिखाएगा रिटर्न टू स्टोर दो लाख पचास हजार। पहले ये बात समझिए क्यों करा इसने ऐसा, ठीक है। आप बुक में भी देखेंगे तो आपको ऐसे दोनों साइड देखने को मिलेगा। तो कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर ये कहाँ से आया पता नहीं, तो पहले आपको लॉजिक समझना है कि वाई हम ऐसा कर रहे हैं, तो आपको समझ में आएगा दोनों साइड क्यों है।
अभी करेंगे ना, अब मान लो गुड्स इन ट्रांजिट की एंट्री मैंने इधर कर दी है, कर दी है। अब जब क्लोजिंग स्टॉक आएगा 6 लाख, अब इसको बाइफिकेट करेंगे भैया 5 लाख इसमें हमारे पास होगा, ट्रांजिट वाला होगा। समझ में आई बात? आप इसकी एंट्री कहीं नहीं भी दिखाते तब भी चलता है। हाँ, अगर यहाँ पे कहता है ना एक्सक्लूड वर्ड को, एक्सक्लूड कह देता है ये, तो ऐसे सिचुएशन में भाई मेरे को 50 और 1 लाख अलग से दिखाना पड़ता। समझ रहे हो बात को? पहले ये देखो, ये दोनों साइड आ गया भाई रिटर्न। आपने वो, आप सोचोगे सर अभी तक तो आपने कहा था एक ही बार रिटर्न आएगा, और एक तीसरी साइड और आ जाएगा रिटर्न, डेटर में भी आ जाएगा। सेल्स रिटर्न लिखते हो ना डेटर में, तो आप सोचोगे सर तीन तीन एंट्री हो रहा है। हुआ क्या, कस्टमर ने वापस किया, मैंने यहाँ दिख, दिखा दिया, डिफेक्टेड है मैंने यहाँ वापस कर दिया। ये ऐसे प्रोसेस समझना, ठीक है। अभी 17 भी देख लेंगे, कह रहे हैं ये वाला इजी है, 17 देख लीजिए वो टफ है।
भैया रिटर्न ब्रांच में करें या
कौन सा? नहीं नहीं देखो, अगर वो ब्रांच को करता है रिटर्न तो हम एक एंट्री करेंगे। अगर लिखा हो सेल्स रिटर्न तो मतलब भाई डेटर ने हमें दे दिया, हम इधर लिख लेते हैं। अब जो हमें हेड ऑफिस को वापस करना है वो question बोलेगा, और वो हो सकता है अमाउंट डिफर्ड हो, हेड ऑफिस ऐसा हो सकता है, ब्रांच ऐसा कर सकता है कि 4-5 कस्टमर का इकट्ठा वापसी कर रहा हो जोड़ के, तो आप यहाँ का अमाउंट और यहाँ का अमाउंट अलग देखोगे। लेकिन अगर कस्टमर भाग के डायरेक्ट हेड ऑफिस को वापस कर आता है तब मुझे ये इंपैक्ट करना पड़ेगा इधर इधर। और वैसे देखा जाए अगर इधर इधर ना भी दिखाओ तब भी आंसर क्या आएगा, सेम ही आएगा, लेकिन हम दिखा देते हैं ताकि पता हो कि ये रिटर्न वाली एंट्री हुई, ठीक है। और इस पे लोडिंग, लोडिंग का भी कोई सवाल नहीं बनता है वैसे, क्योंकि दोनों साइड हमारा क्या हो गया, इक्वल हो गया। अभी देखते हैं आगे क्या कहता है, क्रेडिट सेल्स, तो क्रेडिट सेल्स इधर आ जाएगा। क्रेडिट सेल्स कितने का है, 45 लाख। इसके बाद कैश सेल्स 2.5 लाख, गुड्स प्लीफर्ड 50,000। इसके बाद खुद question कह रहा है normal loss 75 के। इसके बाद द हेड ऑफिस बुक्स 31 मार्च। अब ध्यान दीजिए, जो हमारे पास गुड्स इन ट्रांजिट था ना, अब इसको दिखाने का थोड़ा सा स्टाइल बदल जाएगा। इसको तो हम 5 लाख लिख देंगे और बाय लिख देंगे हम गुड्स, क्योंकि रास्ते में अभी इन ट्रांजिट।
अब अब देखिए यहाँ पे एक और डाउट आ सकता है, क्या पता ये जो छह लाख रुपए बताया है, कहता है क्लोजिंग स्टॉक एंड इनवॉइस, तो इसका मतलब भैया ये छह लाख रुपए जो हमारे पास दिख रहा है वो है, तो ये छह लाख तो आएगा ही आएगा, और एक लाख ट्रांजिट वाला दिखा देंगे। समझिए बात को, क्योंकि इसने कहा, अगर ये कहता कि स्टॉक जो क्लोजिंग है इंक्लूडिंग गुड्स इन ट्रांजिट, तो पांच और एक करते हैं। अभी नहीं बोला तो इसका मतलब हम मान लेंगे भैया जो दुकानदारी के अंदर सामान था वो तो छह लाख का ही था, और एक लाख का भैया वो ट्रांजिट है, उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, तो अब भी ट्रांजिट में ही होगा, और जब भी होगा तो क्लोजिंग का ही पार्ट माना जाएगा। तो इसलिए और लोडिंग दोनों पे निकलना है। समझ में आई बात आपको? चलिए अब हमारा जो भी आंसर निकलता है, इधर सीडी तो निकलेगा नहीं, ऑलरेडी गिवन है, शॉर्टेज निकल सकता है। टोटल क्या आ गया इसका? साढ़े सात लाख, पचास लाख, ढाई लाख, तो साठ लाख और माइनस पैंतालीस लाख, माइनस ढाई लाख, माइनस ढाई लाख, पचास हजार, सात लाख, एक लाख पचहत्तर हजार, वन सेवेंटी फाइव। ये क्या आ गया? शॉर्टेज आ गया। उसका फोन आ गया, कई बार तो फोन नहीं, ठीक है। अब हम लोडिंग की बात करते हैं, तो लोडिंग किस किस पे निकलेगा? एक तो हमारा ये है ओपनिंग स्टॉक, तो ओपनिंग स्टॉक बाई में आ जाएगा, स्टॉक रिजर्व वन बाई थ्री करेंगे, ट्वेंटी फाइव, ढाई लाख, और एक गुड सेंट पे ये पॉइंट में आ जाएगा, है ना। तो ये आ गया सोलह लाख साठ हजार, मतलब बहुत सिक्सटीन पॉइंट सिक्स, आप वाह सिक्स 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 पूरा चला जाएगा, ठीक है। और टू में किस पे आ जाएगा सर? टू में आ जाएगा हमारा गुड्स प्लीफर्ड पे, स्टॉक रिजर्व गुड्स प्लीफर्ड, तो पचास हजार पे डिवाइड थ्री। मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, टोटलिंग आपने करना है, सिक्स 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 मेरे पास जगह नहीं मिल रहा। और किस पे आ जाएगा? नॉर्मल पूरा ही आ जाएगा गुड्स रिजर्व, नॉर्मल लॉस में तो कोई गुंजाइश ही नहीं है, जैसे पहले हमने देख लिया। इसके बाद टू क्लोजिंग स्टॉक पे स्टॉक रिजर्व, क्लोजिंग वाले पे कितना आ जाएगा? छः लाख पे तीन, तो भैया ये दो लाख, और गुड्स इन ट्रांजिट पे ट्रांजिट एक लाख पे तो तैंतीस तैंतीस कुछ आ जाएगा, है ना। एक लाख डिवाइडेड बाई तीन तो point three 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 आ गया ये। और एक शॉर्टेज पे भी आ जाएगा डिवाइडेड बाई थ्री तो अट्ठावन तीन तीन तीन, तो ये आ गया हमारा टू स्टॉक रिजर्व और शॉर्टेज पे। नहीं, गुड्स रिटर्न नलीफाई हो गया ना, जो गुड्स रिटर्न था। कौन से रिटर्न? अभी रुक जाओ रुक जाओ, पहले यहाँ तक देखो, ठीक है, यहाँ तक देखो। अब हमारा गुड्स रिटर्न की बात रही तो गुड्स रिटर्न किसने किया है? हम्म, अब जो गुड्स रिटर्न कौन से वाले की, अब देखो ये भी रिटर्न है और ये भी रिटर्न है। अब ये रिटर्न कौन सा मान रहे हैं हम? एचओ का। तो इस वाले रिटर्न पे आपने निकाला, और ये वाले रिटर्न पे तो हम, ये तो कस्टमर वाला है, ठीक है ना। तो इसलिए हम कहाँ लिखें इसको, टू में, गुड्स रिटर्न स्टॉक रेट। मैंने बहुत रफली पता नहीं क्या क्या है, बस लिख दिया मैंने। हाँ, eighty three eight point three three three, और इनके लोडिंग नीचे आ जाएगा और कोई खर्चा दे नहीं रखा। तो मेरे ख्याल ये question तो हो जाएगा। इसमें जो सबसे मेन हमने क्या सीखा, ये एक तो रिटर्न वाला पॉइंट सीखा कि कस्टमर अगर डायरेक्ट रिटर्न कर देता है तो क्या करें, और एक क्या सीखा गुड्स इन ट्रांजिट और नॉर्मल और Abnormal. बाकी का काम आप करोगे, मैं बता देता हूँ कि किस किस का नीचे आने वाला है सर। एक तो हमारा ये नॉर्मल लॉस तो नहीं रहेगा, ये Abnormal लॉस है हमारा प्लीफर्ड का, वो नीचे आ जाएगा, और शॉर्टेज का आ जाएगा, ये दो आ जाएगा, ठीक है। बस इसके बाद तो और कुछ आना नहीं है, और ये हो जाएगा।